नमस्कार फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल MamtaVlogsss में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मेरे शाम के साढ़े चार से पौने पाँच बजे और यहाँ पर निकाल के रखे हैं मैंने सूट। जैसा कि आप सभी को पता है कि दो दिन लग गए मुझे सफाई में और मैं बिल्कुल भी silai नहीं कर पाई थी, तो अभी लेके बैठी हूँ सूट। काफ़ी टाइम से इन सूटों को सिलना था और दीपावली पे मैंने टाइम दे दिया है और दीपावली लगभग आ ही चुकी है सिर पे, तो मैंने सोचा चलो इनकी मैं कटिंग कर ले रही हूँ और कटिंग के साथ पे इसकी स्टिचिंग जो भी है, क्योंकि कपड़े कटे हुए होते हैं ना तो हम किसी भी टाइम पे उसको सिल लेते हैं, लेकिन जब कटे हुए नहीं होते हैं तो हमें सोचना पड़ता है। तो एक सूट है ये सलवार वाला है, एक सूट है ट्राउज़र वाला, साथ ही साथ एक ब्लाउज़ है जो कि पीछे एम्ब्रॉयडरी वाला है, तो उसकी भी मुझे कटिंग करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने जो नाप है ना डायरी में वो मैंने चेक कर ली है और सबसे पहले यही चीज़ें रहती हैं कि हमें मेज़रमेंट जो है हम ले तो लेते हैं कस्टमर का, और जब कटिंग करने बैठते हैं तो हम यही कंफ्यूज में रह जाते हैं। कभी-कभी मेरे साथ ये कन्फ्यूज़न हो जाती है कि सेम नाप के कभी-कभी कपड़े आ जाते हैं और उसमें यह होता है कि एक ही नाप के नाम के भी हो जाते हैं, तो ये मैं चेक कर लेती हूँ। और एक बार ऐसा हुआ, अभी मैंने दो से तीन दिन पहले सेम नाप के और सेम डिज़ाइन के कपड़े आ गए थे और उसमें मैंने क्या किया, फिटिंग वगैरह सब कुछ ठीक थी, बस स्लिप का जो मतलब मेज़रमेंट था वो मैंने गलत लगा दिया था। तो हो जाता है कभी-कभी हम लोगों के साथ में, क्योंकि काम करते हैं रोज़-रोज़ उसी तरह का पैटर्न रहता है, वही सारी चीज़ें रहती हैं और ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होता है, बस कभी-कभी कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाती है। तो यहाँ पर मैं डायरी में से चेक कर ले रही हूँ और मैं कर रही हूँ यहाँ पर सूट की कटिंग। जैसे कि वैसे तो हम कपड़ों की जो कटिंग करते हैं उल्टी तरफ से करते हैं, यहाँ पर ये पैटर्न जो है ये उल्टी तरफ से इसकी silai बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है और ना ही इसमें कोई कढ़ाई, क्योंकि ये पैच लगा हुआ है। तो इसको मुझे सीधी तरफ से रखते हुए यहाँ पर इसकी कटिंग करनी है। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में आप बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी और मेरा वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हैं और इतना प्यार आप लोग मेरे साथ में शेयर करते हैं ना, तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता है कि मैं अकेली हूँ और अकेले होके भी एक फैमिली मेरे साथ है, बस इसकी खुशी मेरे लिए बहुत बड़ी है। तो अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरह से मेरे साथ बनाए रखिएगा। दीपावली तो हमारी चल ही रही है, बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है दीपावली पे कुछ भी करने का, लेकिन कहते हैं ना कि करना तो पड़ता ही है। तो यहाँ पर सफाई मेरी आधी अधूरी हो चुकी है, किचन की सफाई हो चुकी है, गैलरी की भी सफाई कर दी है, अभी मेरा रूम रह गया है और थोड़ा सा स्टोर रूम जो है इसकी सफाई है। तो यहाँ पर सोच रही हूँ मैं चलो जो भी कटिंग है जो भी silai है वो मेरी कंप्लीट हो जाए, तो मुझे लेट नाइट तक काम करना होगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे नहीं करूँगी तो मैं अपना काम जो है वो टाइम से नहीं फिनिश कर पाऊँगी। साथ ही साथ देखिए वीडियो का भी काम होता है तो वीडियो में बहुत टाइम लग जाता है।
और जब आप लोग कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, तो मुझे लगता है कि जितनी भी मैं मेहनत करती हूँ, जितना भी टाइम मैं वीडियो में लगाती हूँ या फिर इतना बिज़ी होने के बाद में भी टाइम को मैनेज करके आप लोगों के लिए वीडियो लेके आती हूँ ना, तो मेरी मेहनत जो है ना सफल हो जाती है। एक अलग ही चेहरे पे स्माइल आ जाती है और मेरी यही एक कीमत है जो कि मेरे चेहरे पे स्माइल आप लोगों के सपोर्ट से आती है। तो इसीलिए इतने सब कुछ होने के बाद में भी मैं वीडियो को लेके आती हूँ, क्योंकि एक वीडियो ही नहीं है, ये मेरी एक जान है, मेरे जीने का एक ज़रिया है, कहीं ना कहीं मेरे लिए एक मोटिवेशन है और एक मोटिवेशन ही बहुत बड़ी चीज़ है। मैं दो दिन से लाइव नहीं आ पा रही हूँ, कारण क्या है, क्योंकि अगर मैं लाइव आ जाऊंगी तो फिर मेरा काम नहीं हो पाएगा। आप लोग कमेंट करते हैं कि दीदी लाइव नहीं आए, लाइव नहीं आए। मैं भी अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि अपने काम को जल्दी से फिनिश करूँ और मैं लाइव आ जाऊँ, चाहे थोड़ी देर के लिए ही सही। तो जितना इंतज़ार आप लोगों को रहता है उससे कहीं ज़्यादा इंतज़ार मुझे रहता है। और लाइव नहीं आने का रीज़न सिर्फ एक ही हो पाता है कि मैं अपने टाइम और काम को कहीं ना कहीं अगर थोड़ा बहुत भी मैच नहीं कर पाती हूँ, मैनेज नहीं कर पाती हूँ, तो फिर मैं लाइव नहीं आ पाती हूँ। त्यौहार पे काम हमारे बढ़ जाते हैं, हमारा जो काम रूटीन रहता है वो तो रहता ही रहता है, लेकिन उसके बीच में और सारे काम भी बढ़ जाते हैं। अकेले सब कुछ मैनेज करना मुश्किल ज़रूर है मेरे लिए, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। लेकिन जितना जितना भी हो रहा है आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और यहाँ पर सूट की भी मुझे कटिंग करनी है और चार से पाँच सूट ऐसे हैं जो मुझे दीपावली तक देने हैं। और आपको पता ही है कि दीपावली इस बार दो दिन की हो रही है और हर त्यौहार दो दिन के हो रहे हैं। लेकिन ना हमारा तो टाइम ऐसे ही रहता है ना कि कब कस्टमर लेके लेने जाए, पहले दिन आ जाए या दूसरे दिन लेने आ जाए, तो हमें वो काम पहले से करना है। चाहे हम अपने घर का जो काम है वो देर से करें, रात में करें या दिन में करें, लेकिन उनका काम हमें कंप्लीट करके देना है। तो ऐसा ही रहता है। और मेरे ही अकेले की बात नहीं है, सभी लेडीज़ के साथ में ये दिक्कत है। और अगर परिवार में बच्चे होते हैं और फैमिली मेम्बर होते हैं तो और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। अभी मैं तो अकेली हूँ, मेरी फैमिली तो आप ही लोग हैं, जो भी है जैसा भी है मैं सभी कुछ आपके साथ में शेयर करती हूँ। और मुझे एक तसल्ली रहती है कि हाँ चलो अकेले होके भी मैं अकेली नहीं हूँ, आप लोग हैं। एक टाइम ऐसा भी था दीपावली पे कि मैं दीपावली की पूजा कर रही थी और रोते रोते कर रही थी, और आज ऐसा नहीं है। आज मैं सब कुछ करूँगी, अब के टाइम पे मैं सब कुछ करूँगी, लेकिन रोते हुए नहीं करूँगी, हंसते हुए करूँगी, क्योंकि सब कुछ मुझे आप लोगों के साथ में शेयर करना है। कोई हो या ना हो, लेकिन ऊपर वाला और आप लोगों का सपोर्ट मेरे साथ है। मेरे लिए ये मेरी ताकत है और अपनी ताकत हर कोई चाहता है। मुझे ये ताकत आप लोगों ने दी है, भगवान ने दी है। हर किसी को ये ताकत नहीं मिलती है। बहुत मेहनत लगती है यहाँ तक पहुँचने में, बहुत मेहनत की है मैंने इतना प्यार पाने के लिए। मैंने जब यूट्यूब की शुरुआत की थी तो मैंने नहीं सोचा था कि मुझे आप लोगों का इतना प्यार मिलेगा या इस तरह से मुझे आप लोग सपोर्ट करेंगे या इतना आप लोग मेरे लिए इंतज़ार करेंगे, लेकिन ये सब कुछ आप लोगों ने मुझे दिया है। ये मेरी मेहनत की एक कहते हैं ना इनाम, तो इनाम है मेरे लिए और मेरी खुशी ही इसी में छुपी हुई है। चाहे कितनी भी मैं बिज़ी हो जाऊँ, चाहे कितना भी मैं दुखी हो जाऊँ या कितना भी मुझे डिप्रेशन हो जाए, लेकिन बस अगर मैं लाइव आके आप लोगों से बात कर देती हूँ तो मेरे सारी टेंशन, सारा दुख जो होता है ना वो दूर हो जाता है।
तो अपना प्यार सपोर्ट बस ये मेरी मेहनत का फल है और शायद कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि कर्मों का फल हमें मिलता है, तो कुछ ना कुछ मेरे कर्म अच्छे होंगे जो कि मुझे आप लोगों का इतना प्यार और सपोर्ट मिल रहा है। और अपने काम को भी मैं कर रही हूँ अच्छे से बिज़ी होने के बाद में भी। लेकिन कहते हैं ना सब कुछ ठीक होता है एक टाइम के बाद में। जब इतना सब कुछ ठीक हुआ है आगे भी ठीक होगा। एक टाइम अब से लगा अगर देखा जाए कि छः महीने सात महीने पहले मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन पे थी, बिल्कुल भी काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता था मेरा, करती थी लेकिन कुछ कहते हैं एक काम खुशी से होता है और एक काम होता है कि मजबूरी में आके करना। तो आज का काम कहीं ना कहीं मेरी खुशी के साथ में जुड़ा हुआ है, मजबूरी नहीं है। लेकिन अब से छः महीने सात महीने पहले की बात करी जाए तो वो मेरी मजबूरी थी, या अब से छः सात साल पहले की बात की जाए तो भी मेरी मजबूरी थी। लेकिन आज मेरी मजबूरी नहीं, मेरी खुशी है, मेरी ताकत है और मेरी यहाँ तक कि मेहनत का फल है जो कि इतने सालों से मैं करती चली आ रही हूँ। हर किसी की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ परेशानियाँ चलती रहती हैं, कुछ ना कुछ दिक्कत रहती हैं, लेकिन मैं यही कहूँगी आप सभी से कि देखिए परेशानियों से आगे निकलिए, उनका सामना कीजिए। परेशानियाँ हमारी ज़िंदगी में आती हैं तो हमें कमज़ोर करने नहीं आती हैं, बल्कि हमें और ताकत देने आती हैं। अगर हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ नहीं आएंगी, दुख नहीं आएंगे, कुछ भी चीज़ ख़राब नहीं होगी तो हमें फिर उसकी चीज़ की वैल्यू नहीं पता लगेगी, उसकी अच्छाइयाँ नहीं पता लगेंगी। कुछ ना कुछ ऐसा होता है तभी हमें अच्छी चीज़ की कदर होती है, बुराई के साथ ही तभी हमें अच्छी चीज़ें दिखती हैं। अगर ये सब मेरी ज़िंदगी में नहीं हुआ होता तो इतना सब कुछ मैंने फेस नहीं किया होता तो आज मैं आपके सामने नहीं होती, इतनी मजबूत नहीं होती और इतनी टूटी टूटती नहीं तो आज अकेले खड़ी भी नहीं होती। अकेले जीना आसान नहीं होता है, लेकिन कहते हैं ना वक्त हमें सब कुछ सिखा देता है, सब चीज़ें सामना करना बता देता है। कभी कोई इंसान सोचता नहीं है कि हम इस सिचुएशन में आके ऐसे करके स्टैंड ले लेंगे, लेकिन वक्त और हालात हमें ऐसे सिखाते हैं, ऐसे मजबूत बना देते हैं, पता ही नहीं होता है। भगवान हमें मुसीबत में तभी डालते हैं जब उस मुसीबत से भी हम निकल के आगे आते हों और उसमें भी कुछ अच्छाई छिपी होती है। कुछ ना कुछ अगर गलत होता है हमारे साथ में भी तो उसमें कुछ अच्छाइयाँ होती हैं जो कि हमें उस टाइम पे समझ में नहीं आती हैं, बाद में समझ में आती है कि ये चीज़ अगर ऐसी नहीं होती तो फिर ये चीज़ हमारे साथ में अच्छी नहीं होती। तो अगर मेरे साथ में मेरे अपनों ने मुझे धोखा नहीं दिया होता, मेरे अपनों ने मुझे मेरी आंखें नहीं खोली होती, तो कभी मेरे आंखों से मोह माया की पट्टी नहीं खुली होती और हमेशा मैं उसी भ्रम में जीती रहती कि मेरे अपने, मेरे अपने, मेरे अपने। और असल में अपना तो कोई होता ही नहीं है, सब ज़रूरत के रिश्ते होते हैं, ज़रूरत की भावनाएं होती हैं, ज़रूरत होती है तो हर कोई अपना है और जब हमें ज़रूरत होती है तो कोई हमारा अपना नहीं होता है। ये चीज़ मैंने बहुत अच्छे से जानी है, बहुत अच्छे से समझी है और एक बार नहीं कम से कम छः से सात बार जानी है अच्छे से। और जब बिल्कुल ही मेरे आँखों के सामने वो चीज़ हुई है ना, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कभी हम उम्मीद नहीं करते हैं फिर भी हो जाती हैं, तब हमें पता लगता है कि ये सब हमारा भ्रम है, मोह माया है, जीवन का जंजाल है। तो जब हमारी आंखों से वो मोह माया की पट्टी हटती है ना, तब हमें पता लगती है कि वो रिश्ते सच में हमारे अपने हैं या फिर वो दिखावा है। यहाँ पर मैं कर रही हूँ ट्राउज़र की कटिंग और ये इसको मैं बना रही हूँ फुल इलास्टिक के साथ में। सैंतीस सैंतीस इंची की इसकी लंबाई है एक टाइम ऐसा था ना, इतनी ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई थी मैं कि अपनी silai तक भूल गई थी मैं। इतने सारे कपड़े मेरे से ख़राब हुए थे, इतने सारे कपड़े ख़राब हुए थे कि कभी मैंने उम्मीद भी नहीं की थी कि इतने कपड़े मेरे से ख़राब होंगे। एक बार के लिए तो मेरे मन में डर बैठ गया था कि मैं अब कभी silai नहीं कर पाऊँगी, मेरे से silai नहीं होगी। पर फिर थोड़ा सा मैंने रेस्ट लिया, अपने दिमाग को थोड़ा सा स्टेबल किया और ब्रेक लिया मैंने लगभग पंद्रह से बीस दिन का, और उसके बाद में मैंने जाके फिर से अपनी silai शुरू की, क्योंकि अगर मैं silai नहीं करती तो मेरा वजूद कहीं से कहीं नहीं होता। और ये सब किसकी वजह से था? मेरे अपनों की वजह से। अगर वो मेरे अपने मुझे धोखा नहीं देते, वो अपने मेरे लिए उस तरह का नहीं बोलते या मेरे साथ वो सब नहीं किया होता, तो शायद मेरी वो हालत नहीं होती। मेरी अगर वो हालत नहीं होती तो मैं इतनी कमज़ोर नहीं होती। कमज़ोर नहीं होती तो अपने जो दर्द जो मैंने झेला है या जो कुछ भी मेरे साथ उन लोगों ने किया है वो मैं कभी फेस नहीं कर पाती। तो ये सारी चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है और यही चीज़ें हमें सिखाती हैं कि कौन हमारा अपना है, कौन हमारा बेगाना है। मौका सबको दिया जाता है, मौका मैंने भी बहुत बार दिया है, लेकिन मैंने जितनी जितनी बार भी मुझे मौका दिया है हर बार मुझे पछतावा मिला है। अब मुझे किसी को मौका नहीं देना है, अब मुझे अगर मौका देना है तो मुझे खुद को मौका देना है, क्योंकि जो हम दूसरों के लिए करते हैं ना, अगर हम उतना खुद के लिए करें तो हमें किसी के ऊपर डिपेंड रहने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। अपनापन क्या होता है ये मुसीबत में पता लगती है। सुख में तो हर कोई साथ होता है, लेकिन अगर दुख में हमारे साथ कोई है, ये हमें पहचान करवाता है कि हमारे अपने हैं या केवल वो दिखावे के हैं। दिखावे के रिश्ते दुनिया में बहुत मिल जाएंगे, लेकिन अपनापन कौन है ये हमें वक्त आने पे पता लगता है। ज़रूरत के टाइम पे हमारे साथ जो खड़ा होता है ना, तो ज़रूरत के टाइम पे अगर हमारे साथ कोई गैर भी खड़ा हो जाता है वो हमारा अपना हो जाता है, और हमारे अपने भी अगर हमसे आंखें फेर लेते हैं ना, वो हमारे अपने कहलाने के लायक नहीं होते हैं। तो मेरी ज़िंदगी में मेरे अपने कहलाने लायक जो भी थे, उन्होंने सभी ने मेरे साथ में क्या किया है, कैसे किया है, उसका नतीजा आप देख ही रहे हो। मैं नहीं चाहती, भगवान ना करे कि किसी के साथ में भी ऐसा कुछ भी हो जो मेरे साथ हुआ है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ अच्छाई भी हुई है जो भी मेरे साथ हुआ। अगर ये सब नहीं होता तो आज आपके सामने मैं इतनी सारी बातें नहीं कर रही होती, मैं यूट्यूब पे नहीं होती और यूट्यूब पे मैं कभी आ ही नहीं पाती। तो ये सब भी होना बहुत ज़रूरी था, मेरा टूटना भी बहुत ज़रूरी था, मेरे साथ धोखा होना भी बहुत ज़रूरी था, और मेरे अपने छोड़ के गए तो वो मेरे लिए कमज़ोर पल भी होना बहुत ज़रूरी था। लेकिन उन सबसे आगे निकल के अगर मैं यहाँ तक खड़ी हूँ तो यहाँ आना और यहाँ तक पहुँचना आप सभी का सपोर्ट है। बहुत बार ऐसा हुआ है कि मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली गई, वीडियो मैंने नहीं बनाई है, एक एक महीने तक का मैंने गैप कर दिया है। बहुत टाइम ऐसा हुआ है कि कभी भी कुछ भी टेंशन होती थी या मैं बीमार हो जाती थी, मैं वीडियो बनाना छोड़ देती थी। लेकिन अभी ऐसा नहीं होता है। अभी मुझे पता है कि मेरी जो ताकत है ना, वो लोग, वो आप लोग हो। तो अभी मैं उस ताकत को कभी छोड़ना नहीं चाहूँगी, कभी खोना नहीं चाहूँगी। और कभी ऐसा हो कि मैं वीडियो ना बनाऊँ तो प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखना।
क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना कि हम, हमें पता होती है कि हमें उसकी ज़रूरत होती है, लेकिन मन के और दिमाग के हालात ऐसे होते हैं कि हम उनका सामना नहीं कर पाते हैं। हिम्मत चाहिए होती है बहुत कुछ, लेकिन कभी-कभी सब, सिर्फ शब्द काफ़ी नहीं होते हैं, किसी का साथ बहुत ज़रूरी होता है। मैं आप लोगों से बहुत सारी बातें ऐसी कर देती हूँ, आप लोगों की ज़िंदगी में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें चल रही होंगी जिसका सामना आप लोग कर रहे होंगे और मेरी परेशानी को भी आप लोग कहीं ना कहीं समझते हैं और इसी वजह से आप लोग मेरे से बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाते हैं। आप लोग मुझे अपना समझते हैं और अपने दिल की बात मेरे साथ शेयर कर देते हैं और यही अपनापन, एक यही एक जो फीलिंग होती है ना, यही बहुत ज़रूरी होती है। किसी भी रिश्ते को बनाने में और बिगाड़ने में अपनापन बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। शब्द ही होते हैं जो हमारे दिल को छू जाते हैं और शब्द ही होते हैं जो हमें दिल से निकाल देते हैं। कुछ अपने होते हैं जो हमें, हम कितना भी हम समझाने की कोशिश करें नहीं समझ पाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो बिना कहे हमारी बात को समझ लेते हैं। तो मेरा और आप लोगों से यही एक रिश्ता है कि मैं जो कुछ भी कहती हूँ ना, आप लोग उस चीज़ को समझ लेते हैं। और प्यारी सी एक मेरी इतनी प्यारी सी फैमिली है ना, जो बिना कहे मुझे इतना कुछ समझते हैं, सपोर्ट करते हैं और यही मेरी एक ताकत मुझे यहाँ तक लेके आ रही, आगे भी लेके जाएगी। बस इसी उम्मीद से, इसी खुशी से मैं अपने काम को दिन रात कर रही हूँ, इसी मेहनत के साथ मैं आगे बढ़ रही हूँ और आगे मुझे इसी तरह से बढ़ना है। अभी तक जो मैंने गलतियाँ की हैं आगे बिल्कुल भी मुझे नहीं दोहरानी है। अभी तक जो मैं रो रो के ज़िंदगी को जी रही थी या डिप्रेशन में जाके अपने काम को कर रही थी, वो मुझे कुछ भी नहीं करना है। मेहनत ज़रूर करती हूँ, लेकिन उस मेहनत को करने के साथ साथ जो खुशी होती है और खुशी के साथ अगर हम काम करते हैं ना, तो उसकी सफलता ही अलग होती है, उसको करने का तरीका ही अलग हो जाता है। एक काम को हम रोके करते हैं, डिप्रेशन में जाके करते हैं और एक काम मन लगा के खुशी से करते हैं, दोनों में बहुत अंतर होता है। उसी काम को करने में हमें दस मिनट लग जाएंगे और खुशी से काम करेंगे तो उसको पाँच मिनट में ही हम कंप्लीट कर लेंगे। तो अभी मुझे उसी खुशी की फीलिंग होती है और उसी अनुभूति के साथ में मैं अपने काम को आगे लेके जा रही हूँ। यही एक कारण है कि सब कुछ मैंने अच्छे से किया है, दीपावली की सफाई वगैरह भी है, अभी जो बाकी रह गई है वो अब मैं silai वगैरह करने के बाद में देखती हूँ कि कल मैं किस टाइम पे करती हूँ। यहाँ सिल रही थी मैं सूट और मम्मी आ गई है खाना लेके, तो अभी हम खाएंगे खाना। आप लोग आ जाइए, खाना खा लीजिए। मुझे इतना टाइम नहीं हो पाता है और टाइम के साथ साथ इतना मेरा मन नहीं करता है कि मैं खाना बनाऊँ, और मैं जब खाना नहीं बनाती हूँ तो मम्मी ही बना के ले आती हैं। तो अभी दीपावली के बाद में मैं अपना किचन जो है वो सेट करके फिर मैं खाना बनाना शुरू करूँगी और आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। बहुत कुछ आता है, ऐसा नहीं है मुझे खाना बनाना आता नहीं है या खाना बनाने का मेरा मन नहीं कहता है। बहुत कुछ आता है बनाना, बहुत कुछ बनाती हूँ, बनाती थी, लेकिन अभी के टाइम पे कुछ नहीं बनाती हूँ मैं, क्योंकि कहते हैं ना कि बनाएं किसके लिए, जिसके लिए बनाने का मन होता है। अगर खाने वाला कोई होता है तो बनाने की, बनाने वाले की दिलचस्पी ही अलग हो जाती है। तो अब मैं सब कुछ शेयर करूँगी अपने लिए, अपने मम्मी पापा के लिए और आप सभी के लिए। और फिर आप लोग बताना कि मेरा खाना अच्छा लगता है या नहीं लगता है। बहुत सारी रेसिपी है जो मैं बनाती थी, बनाना भूल गई या छोड़ दिया मैंने, कुछ भी कह सकते हो आप, लेकिन अभी वो सब कुछ मुझे स्टार्ट करना है। एक नए सिरे से अपनी ज़िंदगी को जीना है, नए सिरे से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करनी है, क्योंकि दूसरों के जाने से जो हमें धोखा दे जाते हैं, उनके जाने से हम अपनी ज़िंदगी को नहीं रोक सकते हैं। ज़िंदगी हमारी है, भगवान ने बहुत ज़्यादा उससे हमें ये ज़िंदगी दी है और कुछ ना कुछ परेशानियाँ अगर दी हैं तो कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ भी होंगी। तो शायद अकेले जीना भी एक अच्छाई है और ये बताती है हमें एक अकेले जीना, अकेले कैसे जिया जाता है और उसमें भी कुछ अच्छाई होती है कि हम किसी पे डिपेंड ही नहीं रह पाए। जो हमारे अपने ही नहीं हैं, उनका रोना क्या और उनका छोड़ के जाने का दुख ही क्या। इतने साल जो मैंने दुख झेला, इतने सालों मैंने जो कुछ भी डिप्रेशन झेला, वो काफ़ी है इन सबको मतलब इन सारी चीज़ों से सबक लेने के लिए। तो अभी के लिए मेरा सबक पूरा हो चुका है और इस सबक से जो कुछ भी मैंने सीखा है उसको आगे ना दोहराते हुए अपने काम को और अपनी ज़िंदगी को और अपनी जर्नी को आगे बढ़ाना है, बहुत आगे जाना है। भगवान का साथ रहा और आप सभी का सपोर्ट रहा तो ज़रूर आगे जाऊंगी। और जो लोग सोचते थे कि हाँ एक अकेली औरत कुछ नहीं कर सकती है, तो बहुत कुछ कर सकती है। हाँ, उसकी हिम्मत होनी ज़रूरी है और हिम्मत शरीर से नहीं होती है, हिम्मत होती है मन से होती है, सोच से होती है। तो अभी तक मेरे पास ये सोच थी ज़रूर, लेकिन उस तरह से नहीं थी। वो सोच भी, उसमें भी मुझे किसी न किसी सहारे की ज़रूरत हो रही थी कि नहीं बच्चे नहीं, एक बच्चे मेरे पास हो या मेरी फैमिली मेरे साथ हो। लेकिन कहते हैं जब वो हर चीज़ हमारी है ही नहीं तो उसका मोह हमें छोड़ देना चाहिए। तो मैंने उस मोह को छोड़ दिया है और उसी सोच को, उसी चीज़ को मैंने अपना लिया है कि अगर हम मौका देने के बाद में भी जो चीज़ हमारे साथ रहना ही नहीं चाहती है तो उस चीज़ को हमें छोड़ देना चाहिए। तो अभी यहाँ पर देखिए सूट जो है ये मैंने तैयार कर दिया है, जो कि मैंने कटिंग किया था। और ये तैयार करने के बाद में सिर्फ मुझे इसमें तुरपाई करनी है, मतलब गले पे। और तुरपाई करने के बाद में तुरपाई अभी नहीं करूँगी मैं, सुबह में करूँगी तुरपाई। और यहाँ पर लगानी है मुझे जो यहाँ पर स्टेप होती है ये लगा दे रही हूँ। इससे क्या होता है कि कब कभी गला हमारा थोड़ा सा लूज़ हो जाता है या फिर कभी देखिए कमज़ोर हो जाते हैं तो यहीं से हमारे कंधे जो होते हैं वो थोड़े से दिक्कत हो जाती है अगर फिटिंग हमारी ठीक नहीं होती है तब। तो यहाँ पर स्टेप लगा दूँगी और टाइम हो रहा है यहाँ पर लगभग ग्यारह से साढ़े ग्यारह बज रहे हैं और मुझे अभी एक वीडियो रिकॉर्ड करना है जो कि मुझे ब्लाउज़ का डिज़ाइन बनाना है। तो यहाँ देखिए मैंने ये ले लिया है कपड़ा और अब मैं यहाँ पर इसके डिज़ाइन को बनाऊंगी, फिर वीडियो को रिकॉर्ड करूंगी, उसके बाद मैं सोऊंगी। कमरे की हालत बहुत बेकार हो रही है, अभी तक मैंने ठीक नहीं किया है, लेकिन कहते हैं ना जिधर का देखो उधर का काम पड़ा रहता है। तो मैं अभी तो मैं silai पे हूँ, तो अभी मेरा फोकस silai पे है। जब silai से फ्री हो जाऊँगी तब जाके मैं कमरे का देखूँगी। तो पर्दे वगैरह जो थे, चादर वगैरह थी, वो मैंने मशीन लगा के धुल के रख दिए हैं और सारे ही कपड़े जो है वो बेड पे इसी तरह से रखे हुए हैं। जब सब कुछ मेरा साफ़ हो जाएगा तभी जाके पर्दे वगैरह लगाऊंगी। और आप लोगों ने मुझे बहुत प्यारा प्यारा सजेशन दिए कि दीदी ने कहा कि मैं गेट पे जाली लगवा दूँ, तो दीदी हाँ मैं लगवाऊँगी और उसके लिए देखना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी कि कितना खर्चा आएगा उसमें। और दिव्या सिस्टर ने बोला है, चांदनी सिस्टर ने, कि मैं देखिए पर्दे ज़रूर लगा दूँ। हाँ सिस्टर पर्दे ज़रूर लगाऊँगी, बस थोड़ी साफ़ सफाई हो जाए तभी मैं पर्दे लगाऊंगी।
और दीदी ने बोला है <laughs> सभी लोगों ने इतने प्यारी प्यारे बातें बोली हैं कि पुताई करने के बाद में थकान ज़्यादा हो जाती है। तो बिल्कुल सही बात है, आपने बताया कि हाँ देखिए पुताई जब हम करते हैं ना तो थकान हो जाती है। मैंने अभी दो साल से नहीं की है पुताई, लेकिन उससे पहले मैंने पुताई की थी। शॉप में जो भी पुताई वगैरह थी वो मैंने खुद से की थी। और बाहर गेट पे भी मैं सोच रही हूँ कि मैं पुताई कर दूँ, क्योंकि दुकान के आगे जो दीवार है ना वो बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है। तो जैसा भी टाइम होगा वो उस हिसाब से देखती हूँ कि पुताई का अगर टाइम बचेगा तो मैं बाहर वाले गेट पे कर दूँगी, वो भी दिवाली वाले दिन। तब तक अंदर का जो भी सामान है वो मैं लगाऊँगी, साफ़ सफाई है उसको कर लूँगी और साथ ही साथ मुझे silai भी कंप्लीट कर लेनी है। तो इसलिए मैंने यहाँ की सफाई कर दी है और कमरे की सफाई मैं रात में करने वाली हूँ, क्योंकि दिन में मुझे टाइम नहीं मिलेगा। तो जैसा भी रहता है वैसे मैं कंप्लीट करूँगी। यहाँ पर डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने कपड़े निकाल लिया है और उसके साथ साथ यहाँ पर डिज़ाइनिंग बनाने के लिए इस तरह से मैं ये चौकोर पीस के कपड़े निकाल ले रही हूँ। और ये सब बची हुई कतरन है ना उसी से निकाल के रख रही हूँ, क्योंकि जब हम वीडियो बनाते हैं उसमें दिक्कत हो जाती है कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो इसलिए जो छोटा छोटा जो काम होता है ना ये मैं पहले ही कर लेती हूँ और वीडियो जब लंबी हो जाती है तो कोई जल्दी देखना नहीं पसंद करते हैं। ब्लॉग का वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, मुझे नहीं पता आप लोगों को पसंद आएगा या नहीं आएगा, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। मेरी इतनी ढेर सारी जो बकबक है, इतनी सारी जो बातें हैं वो आप लोगों को पसंद आएंगी। तो अगर पसंद आए ना वीडियो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और कमेंट पे ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप लोग भी मेरी तरह इसी तरह से परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हार बिल्कुल भी नहीं माननी है। देखिए थोड़ी थकान या थोड़ा दिमाग में प्रेशर ज़रूर होता है, लेकिन बस हार नहीं माननी। अगर हम हार नहीं मानेंगे तो एक ना एक दिन मंजिल हमें ज़रूर ही मिलेगी। और बस इसी उम्मीद के साथ में मैं भी चल रही हूँ, कहीं ना कहीं जाके भगवान ने मेरा हाथ पकड़ा है तो कहीं ना कहीं ले जाके मुझे मंजिल तक पहुँचा ही देंगे। और आप लोगों का साथ दिया है तो ये मेरी एक ताकत है। पता नहीं क्या क्या बोल गई हूँ मैं, क्या क्या नहीं बोल गई हूँ मैं। जो भी अगर मैंने बोला है अपने मन से बोला है, दिल से बोला है, फिर भी अगर आपके लिए कुछ भी बुरा लगा हो तो हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ। लेकिन कुछ बातें होती हैं जो हमारी दिल से होती हैं और दिल से निकली हुई बातें कभी झूठ नहीं होती हैं। यहाँ पर मैंने बनाया है ये डिज़ाइन, देखिए इस डिज़ाइन को बना के कंप्लीट कर दिया है। इसका डिटेल वीडियो आपको मेरे बुटीक चैनल पर मिलेगा। और टाइम यहाँ पर काफ़ी हो रहा है, लगभग एक से सवा एक बज चुके हैं। तो आप टाइम देखिए और इतने टाइम तक मैं यहाँ पर वीडियो और silai को कंप्लीट कर रही थी। यही एक कारण था कि मैं लाइव नहीं आ पाई थी। तो यहाँ पर देखिए एक बज के सात मिनट हो चुके हैं। वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.